ये प्रेजेंटेशन अमेजिंग फैक्ट्स के मित्रों के द्वारा लाया जा रहा है।
आज हमारी परंपरा में हम कई बार सुनते हैं, प्रभु आपसे प्यार करते हैं, वो आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहते, दोषी महसूस करवाना नहीं चाहते, सारी दोष भावना तो शैतान से है, ये सच नहीं है। पवित्र आत्मा एक काम करता और वो है कि वो पाप के लिए हमें कायल करता है। आज हम चर्चा करेंगे कदम नंबर तीन पर। यहाँ विश्वास के फॉर्मूला में उद्धार के चिन्हों को हम समझेंगे। इसमें तीसरा कदम है पश्चाताप। और ये तो सबसे महत्वपूर्ण ऐसी बात है जिस पर हम चर्चा कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ तक कि विश्वासियों में भी बहुत से चर्च ने इसे अनदेखा किया है। बाइबल पर पूरी तरह से आधारित सबसे महत्वपूर्ण दृष्टिकोण पर जो उद्धार के लिए है। पश्चाताप दर्शाता है कि पाप के लिए दुखी हैं और इच्छा रखते हैं कि उससे फिर जाएँ। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अगर हमने पाप किया और हम उसके बारे में जानते हैं, और दूसरी बात है कि हम जानते हैं और हमें खेद है। जब मैं बहुत ही छोटा था, बस चार साल का अपनी दादी के साथ रहता था, मैंने चोरी की। वो मुझे स्टोर में ले जाने से हमेशा डरती थी, क्योंकि बाहर आने पर उन्हें मुझे अच्छे से झाड़ कर देखना पड़ता था कि मैं साथ में क्या लाया हूँ। दो बार की बात मुझे अच्छे से याद है, पता नहीं मैंने ऐसे क्यों किया, लेकिन मैंने मैंने दो जार चुराए थे पाम फेशियल क्रीम के मैंने अपने माँ को वो देना चाहा था। मैंने सोचा ये अच्छा उपहार है और उसे बाहर निकालना मुश्किल नहीं था। मेरी दादी कभी इस बात को नहीं जान पाई कि मैं इसे कैसे बाहर निकाल पाया उनके सामने धनुष्य बाण लेकर। धनुष्य बाण का किट, और मुझे अच्छे से याद है तुमने इसे कैसे छुपाया अपने शर्ट के अंदर, अपने पैंट के अंदर, और मैं धनुष्य बाण लेकर दुकान से बाहर निकला, लेकिन वो इसलिए परेशान थी। जब उसने कहा कि ये गलत है, तुम्हें चोरी नहीं करनी है, तो मैंने पश्चाताप नहीं किया था। तो वो मुझे पुलिस स्टेशन लेकर गई, ये बात सच है। उसने पुलिस वाले से कहा, मेरी दादी यहूदी है। उन्होंने पुलिस वाले से कहा कि आप डगी को बताएँगे कि ये जेल में चले जाएँगे अगर चोरी की आदत छोड़ते नहीं है तो। तो उन्होंने कहा, अगर तुम इसे नहीं छोड़ोगे तो हम तुम्हें जेल में डालेंगे। और मैंने कहा, मैं नहीं डरता। और फिर इसे बताओ जेल में क्या खाना मिलता है? तुम्हें बस ब्रेड और पानी मिलेगा। तो मैंने कहा, क्या थोड़ा सा पीनट बटर मिलेगा थोड़ी जेली के साथ? <laughs> सच में मैंने कहा था और मुझे अच्छे से याद है। और जब मैंने जाना कि केवल ब्रेड और पानी मिलेगा और पीनट बटर और जेली नहीं मिलेगी, तो मैंने सोचा मैं अपने रास्ते बदल दूँगा। लेकिन मेरी दादी बहुत परेशान थी क्योंकि मैं ढीठ था। अगर कोई दोषी है यानी पाप करे तो दोष महसूस करना चाहिए। अगर आप माता पिता हैं और आपका बच्चा है और वो पाप करते हैं, उसका उन्हें खेद नहीं तो क्या आपको चिंता नहीं होगी? यानी अगर हम कुछ गलत कर रहे हैं तो क्या ये महत्वपूर्ण नहीं कि हमें दुख हो और हम उसके बारे में दोषी महसूस करें? उसके लिए अच्छा महसूस नहीं करना है। और ये इसलिए महत्वपूर्ण है, हम इस पर चर्चा कर रहे हैं क्योंकि बहुत से चर्च पश्चाताप के महत्व के बारे में सच में गलत समझते हैं। आज की हमारी परंपरा में हम बहुत कुछ सुनते हैं। प्रभु आपसे प्यार करते हैं, आपको शर्मिंदा करना नहीं चाहते, दोषी महसूस करवाना नहीं चाहते। सारी दोष भावना शैतान से है, ये सच नहीं है। पवित्र आत्मा एक काम करता है कि वो पाप के बारे में कायलता लेकर आता है। पाप के बारे में हमें दुख महसूस करना चाहिए। हमने पिछले प्रेजेंटेशन में इसके बारे में चर्चा की है। हम भीतर में जान लेते, पहचानते हैं, जैसे कि दाऊद ने कहा कि मैंने पाप किया है, या पतरस जैसे जब उसने जाना कि मसीह का इनकार किया तो वो रोने लगा। कुछ क्रिया दिखनी चाहिए। याकूब कहता है कि हम खुद को परमेश्वर की दृष्टि में नम्र करें ताकि वो हमें उठा सके, इसके पहले कि परमेश्वर हमें उठाए और अच्छा महसूस करवाए। हमें जानना होगा कि हमें क्यों बुरा महसूस करना है, और उससे ही पश्चाताप कहते हैं। तो चलिए अभी बाइबल में से हम कुछ वचन देखते हैं जो इसके बारे में कहते हैं। तो याद रखिए, हम अपने अध्ययन के मुख्य वचन के रूप में यशायाह के बदलाव का अनुभव देख रहे हैं। तो चलिए इसे निकालते हैं। यशायाह अध्याय छह वचन एक में हमें बताता है, जिस वर्ष उज्जिया राजा मरा, मैंने प्रभु को बहुत ही ऊँचे सिंहासन पर विराजमान देखा। ये बताता है परमेश्वर को उसकी महिमा में उसने देखा, और वो तो इन पवित्र साराप से घिरे थे, इन स्वर्गदूतों से घिरे थे। फिर वो परमेश्वर की पवित्रता को पुकार रहे थे, परमेश्वर के स्वभाव को बता रहे थे, पवित्र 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 प्रभु इतने शुद्ध हैं। और फिर जैसे परमेश्वर की पवित्रता को जाना, तो इसके बदले में वो अपने अशुद्ध होने को देखता है। और परमेश्वर की भलाई को देखने के बाद वो फिर अपने आप को इसके विरुद्ध में देखता है और कहता है, हाय हाय मैं नष्ट हुआ। वो अपने पाप में होने को जान लेता है, उसे पहचान लेता है, क्योंकि मैं अशुद्ध होंठ वाला मनुष्य हूँ और अशुद्ध होंठ वाले मनुष्यों के बीच में रहता हूँ, क्योंकि मैंने सेनाओं के यहोवा महाराधिराज को अपनी आँखों से देखा है। जब उसने परमेश्वर को उसकी भलाई में देखा तो उसके बदले में देखा कि वो खुद पवित्र नहीं है, और वो पश्चाताप करने लगा। पश्चाताप का दूसरा भाग तो अंगीकार है, और कुछ समय में हम इसे देखेंगे। अब ये पहली बात क्या है जो यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने कहा, जैसे वो यीशु का परिचय करवा के दे रहा था जगत के सामने। वो तो मसीह के लिए मार्ग तैयार कर रहा था, वो जंगल में पुकारने वाली आवाज था। मत्ती अध्याय तीन वचन एक और दो।
ये कहता है, उन दिनों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला आकर यहूदा के जंगल में ये प्रचार करने लगा। पहला शब्द, मन फिराओ, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। तो यदि हम उस राज्य में नागरिक होना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या होना चाहिए? पश्चाताप। यूहन्ना बपतिस्मा दाता ने कहा कि वो पश्चाताप का बपतिस्मा देता है। यीशु के पहले शब्द। यूहन्ना के शब्द काफी नहीं तो यीशु ने प्रचार शुरू करते समय पहले शब्द क्या कहे? देखिए मत्ती चार सत्रह में उस समय से यीशु ने प्रचार करना और ये कहना आरंभ किया, मन फिराओ, क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है। उसके मुंह से निकले शब्द। कौन सी बात हमें पश्चाताप में लाती है? दूसरा कुरिन्थियों अध्याय सात वचन दस, क्योंकि परमेश्वर भक्ति का शोक ऐसा पश्चाताप उत्पन्न करता है जिसका परिणाम उद्धार है। तो क्या उद्धार मिलाता है? परमेश्वर भक्ति का शोक यानी भक्तिपूर्ण शोक है, भक्तिपूर्ण दुख है कि हमने कुछ गलत किया है, हमें उसके लिए दुख प्रकट करना है। ये पश्चाताप उत्पन्न करता है, सही तरह का पश्चाताप जिसका परिणाम वही होता है जो हम चाहते हैं, यानी उद्धार। परमेश्वर भक्ति का शोक ऐसा पश्चाताप उत्पन्न करता है जिसका परिणाम उद्धार है। फिर आगे कहता है, और फिर उससे पछताना नहीं पड़ता। परंतु सांसारिक शोक यानी झूठी दोष भावना मृत्यु उत्पन्न करता है। बाद में हम इसे देखेंगे। और फिर हमने ये देखा है रोमियो दो चार, आज मैं बहुत से वचन दूंगा। क्या तू उसकी कृपा और सहनशीलता और धीरज रूपी धन को तुच्छ जानता है? क्या ये नहीं समझता कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन फिराव को सिखाती है? बाइबल के इतिहास में परमेश्वर की भलाई सबसे उत्तम कब दिखाई दी? क्रूस पर। परमेश्वर का मनुष्य के लिए प्रेम, और उसने अपने पुत्र को दे दिया, और यीशु का मनुष्य के लिए प्रेम कि अपनी जान दे दी। आप यीशु की नम्रता को देखते हैं कि उसने हमारी जगह ले ली। उसकी शुद्धता, उसकी नम्रता सब कुछ क्रूस पर दिखाई दी। अब पश्चाताप के लिए परिभाषा, ये तो भूतकाल के व्यवहार या पाप के लिए खेद करना, दुख प्रकट करना है। और दूसरा भाग कहता है कि इस तरह से खेद करना कि इसके कारण वो अपना मन ही बदल दे, अपने गलत व्यवहार के लिए पश्चाताप करते हुए, और उसने जो पाप किया उसमें बदलाव लाने के लिए वो अच्छा व्यवहार करने लगता है। देखिए, पश्चाताप तो केवल ऐसा दुख नहीं है कि आपने कुछ गलत किया है और निरंतर आप गलत करते जा रहे हैं। पश्चाताप तो दर्शाता है कि यू टर्न ले जिंदगी के मार्ग में, और इसका मतलब है आप मुड़ते हैं, यानी आप इस मार्ग में जा रहे थे, गलत तरह से जीवन जी रहे थे, शैतान की इच्छा पूरी कर रहे थे, और फिर आप ये जानते हैं कि ओ प्रभु, मैं तो अशुद्ध हूं, मैं ही वो मनुष्य हूं। यानी आप पतरस के जैसे जानते हैं कि मसीह ने आपके कारण दुख उठाया, और आप इस तरह से मुड़ जाते हैं और पूरी तरह यू टर्न लेते हैं और आप अलग दिशा में जाने लगते हैं। आप उन सारी बातों से फिर जाते हैं जिससे प्रभु दुखी थे। जब हम सोचते हैं कि हमने परमेश्वर के साथ क्या किया।
हमारे पापों के कारण यीशु ने क्या कीमत दी? और जब हम क्रूस को देखते हैं तो जानते हैं उसने कैसे दुख उठाया। यानी उसे क्रूस पर जो भी सहते देखा वो तो केवल संसार के सारे पापों के लिए नहीं, और उसने क्रूस पर जो भी किया वो उसे करना ही था, केवल आपके पापों के लिए। मैं सोचता हूं कई बार इसे समझना हमारे लिए मुश्किल होता है। शायद आप ये सोचे, खैर वो सारे संसार के लोगों के लिए मरे, सच है, लेकिन उसने जो भी किया वो अवश्य ही करते, केवल आपके पापों के लिए ही। आपके पाप चाहे कितने भी छोटे हो, शायद आप चर्च में पले बढ़े, शायद आप सोचे आपके पाप कितने छोटे और कितने महत्वहीन हैं। आपके पाप अपने आप में काफी हैं कि वो यीशु को वो सब कुछ अनुभव करने लगाए जो उसने क्रूस पर अनुभव किया था। और जब आप इसे जानते हैं तो कहते वाह, उसने ये सब मेरे लिए किया, मेरे पाप परमेश्वर को इतना दुख देते थे। जब हम देखते हैं परमेश्वर पाप के कारण दुखी होते हैं तो परमेश्वर की भलाई हमें पश्चाताप में लाती है। अब आप पढ़ सकते हैं पश्चाताप में पहला कदम कितना महत्वपूर्ण है। पश्चाताप का पहला कदम प्रेरितों के काम दो, पतरस ने पेंतिकोस के दिन उन लोगों की मदद की कि वो प्रभु को देखे। पहला कदम है प्रभु को देखे। और फिर उन्होंने खुद को देखा और पूछा कि अब हमें क्या करना चाहिए। तो उन्होंने कहा, हम पर हाय, हमने मसीहा को क्रूस पे चढ़ाया, मसीहा आए लेकिन हमने उसे क्रूस पे चढ़ाया। और फिर वो यहाँ पर भयानक रूप में महसूस करने लगे। तो कहा, हमें क्या करना चाहिए? पतरस का जवाब था प्रेरितों के काम दो सैंतीस में। उसने कहा, मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की क्षमा के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लो, तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। तो हम सब जानते हैं पवित्र आत्मा से भर जाना कितना महत्वपूर्ण है। पवित्र आत्मा से भरी जाने के पहले की कौन सी मांग है? पश्चाताप यानी मन फिराव। देखिए, हमें भरे जाने के पहले खुद को खाली करना होगा। और पश्चाताप तो ऐसा है जैसे हृदय को उल्टा कर देते हैं। आप अपने स्वार्थ से खुद को खाली करते हैं और कहते हैं, प्रभु मुझ पर हाय, आप अपनी आत्मा से मुझे भर दीजिए। जब आप खुद को नम्र करते हैं केवल तब प्रभु आपको उठा सकते हैं। आइए इस वचन को फिर पढ़ते हैं, याकूब चार सात से। इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो और वो तुम्हारे पास से भाग निकलेगा। परमेश्वर के निकट आओ तो वो भी तुम्हारे निकट आएगा। हे पापियों, अपने हाथ शुद्ध करो और हे दुचित्ते लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो। पाप भयानक होंगे, ये बाइबल में है। दुखी हो और शोक करो और रो, तुम्हारी हंसी शोक में और तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। कुछ लोग वहीं पर रुक जाते हैं। मैं ऐसे चर्च में नहीं रहना चाहता जहां पर यहीं पर रुकते हैं। लेकिन ये सुसमाचार का भाग है कि हमारे पास ऐसा शोक होना चाहिए, अपने पाप के लिए दुख हो। ये कहता है तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। प्रभु के सामने दीन बनो। और फिर अच्छा भाग यहाँ पर है, तो वो तुम्हें शिरोमणि बनाएगा। वो आपको वहां पर शर्म और दुख में और रोने में नहीं छोड़ेंगे। उदाहरण के लिए इफिसियो चार अट्ठाईस कहता है, चोरी करने वाला फिर चोरी न करें। यानी क्या आप ये कह रहे हैं कि मैं पहले जैसा नहीं चुराता हूं?
तो क्या उसे स्वीकार करेंगे? कहिए कि अगर आप किसी फैक्ट्री में कर्मचारी के रूप में हैं और आप मालिक से कहते हैं, मैं आपकी कंपनी से बहुत चुराता था, मैं विश्वासी हो गया तो कम चोरी कर रहा हूँ, तो आपकी नौकरी कब तक रहेगी? <laughs> जानते हैं, आप बस यही कहेंगे, खैर कुछ भी आपकी नौकरी जा सकती है। <laughs> आप यही कहेंगे, मैं अभी चोरी करना नहीं चाहता हूँ। और फिर यीशु ने कितनी बार किसी को क्षमा किया है? शायद भवन में लाई गई मरियम मगदलीनी थी, उसे रंगे हाथ पकड़ा गया था। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर दंड की आज्ञा नहीं देता। हमें यह पसंद है कि प्रभु के अनुग्रह के बारे में बताए कि यीशु हम पर दोष नहीं लगाते हैं, लेकिन अक्सर हम उसके आगे ये नहीं कहते हैं जैसे यीशु ने कहा, जाओ तुम आजाद हो, फिर पाप नहीं करना। वो पाप के लिए नहीं बचाते, वो हमें पापों से बचाते हैं। मरियम मगदलीनी फिर गिर गई होगी। बाइबल कहती यीशु ने उससे सात दुष्टात्माएं निकाली, मतलब शायद फिसल गए होंगी। अगर कोई पाप करता है तो हमारा वकील पिता के पास है, हमें निराश नहीं होना है। आप उठकर फिर आगे बढ़िए। तो कहीं मत जाइए दोस्तों, हम बस कुछ ही पल में वापस आएंगे आज के प्रेजेंटेशन को पूरा करने के लिए। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि आप किसी महासागर में ऐसे फंसे हैं, अकेले ही वहां पर तैर रहे हैं और पाते हैं कि आप भूखे शार्क से घिरे हुए हैं? तब आपके बचाव के लिए कोई हेलीकॉप्टर आ जाए तो आप कितने धन्यवादी होंगे। हमारे पास एक स्टडी गाइड है जो उद्धार के बारे में बताती है और इसका नाम है निश्चित मौत से बचाया गया। इसमें बहुत ही सुंदर रीति से वचन के माध्यम से समझाया गया है। इसमें उद्धार के बारे में बड़े सवालों का जवाब दिया गया है। उद्धार पाने के लिए मुझे क्या करना चाहिए? मैं दिल में शांति कैसे पा सकता हूँ? मैं विजयी जीवन कैसे जी सकता हूँ? अपने विश्वास दूसरों को कैसे बता सकता हूँ? अपनी फ्री कॉपी मंगवाने के लिए स्क्रीन के नंबर पर फोन कीजिए और offer नंबर 203 मंगवाइए या फिर हमारी वेबसाइट पर जाइए और इस महत्वपूर्ण स्रोत को पढ़ने के बाद इसे अपने दोस्तों को दीजिए। तो आइए आज के प्रेजेंटेशन में वापस चलते हैं और परमेश्वर के वचन से अद्भुत तथ्यों को सीखते हैं। और देखिए यूहन्ना पाँच वचन चौदह में ऐसी कहानी है। बेतसैदा के हौदी के पास एक मनुष्य चंगा होता है। यीशु बाद में भवन में उससे मिलते हैं। उसने कहा, देख तू चंगा हो गया है, फिर से पाप मत करना, ऐसा ना हो कि इससे कोई भारी विपत्ति तुझ पर आ पड़े। यीशु क्यों चाहते हैं हम पाप से फिर जाएं? क्या इसलिए क्योंकि ये उसके नियम के विरुद्ध में है, या फिर पाप हमारे साथ क्या करते हैं? ये व्यक्ति तो सच में बहुत ही भयानक ऐसे लकवे की बीमारी से चंगा हो गया था। यीशु नहीं चाहते हैं कि आप बीमार रहें। वो प्रेमी पिता है। परमेश्वर अपनी संतान से भली चीज नहीं रख छोड़ेंगे, ये वचन है। बस यही, परमेश्वर हमसे कोई अच्छी वस्तु नहीं रख छोड़ेंगे। तो वो चाहते हैं उन बातों से हम फिर जाए जिससे हमें नुकसान पहुंचेगा। यीशु ने कहा, पाप मत करना, कहीं इससे बुरी विपत्ति ना पड़े। वो हमें पापों से बचाना चाहते हैं, जिससे हमें नुकसान होगा उससे बचाना चाहते हैं। तो प्रभु चाहते हैं हम उससे फिर जाए। पापों से फिरने का सबसे अच्छा समय क्या है?
जल्दी, बहुत जल्दी, जैसे जान ले कि यहाँ पर समस्या है। और फिर पश्चाताप कितना महत्वपूर्ण है। यीशु के वचन, लूका तेरह, वचन एक से पांच में पढ़िए। मैं अंतिम भाग पढ़ता हूं। मैं तुमसे कहता हूं कि नहीं, परंतु यदि तुम मन न फिराओगे तो तुम सब भी इसी रीति से नष्ट होंगे। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नष्ट ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। यीशु पर विश्वास करने का भाग क्या है? अगर आप कहते हैं मैं विश्वास करता हूं कि सुनामी आ रही है और आप बीच पर ही रहे तो इसका मतलब आप विश्वास नहीं करते हैं। अगर आप कहते हैं आप विश्वास करते हैं यीशु की शिक्षा पर और यीशु ने कहा कि तुम्हें पश्चाताप करना है या नाश होंगे, तो फिर यीशु पर विश्वास करने का भाग पश्चाताप करना भी है। कई बार लोग सोचते हैं विश्वास करना यानी मैं विश्वास करता हूं कि यीशु क्रूस पर मरे यानी मैंने उद्धार पा लिया। बाइबल कहती शैतान विश्वास करता है। शैतान में भी ऐसा विश्वास है। शैतान विश्वास करता है यीशु क्रूस पर मरे, सच है ना? तो क्या उसका उद्धार होगा? ये तो इससे भी बड़ा और चौड़ा ऐसा विश्वास है। ये मानना है, विश्वास करना है, यीशु की शिक्षाओं पर विश्वास करना है, यीशु ने जो हमें करने के लिए कहा उस पर विश्वास करना है। और यीशु ने एक बात कही कि मन फिराओ क्योंकि परमेश्वर का राज्य निकट है, पश्चाताप करो नहीं तो तुम नाश होगे, यानी पश्चाताप मसीह की शिक्षा का भाग है। दूसरा पतरस तीन नौ, यह अच्छा है। दूसरा पतरस तीन नौ, परमेश्वर नहीं चाहता कि कोई नष्ट हो वरन ये कि सबको मन फिराव का अवसर मिले। यानी यीशु पर विश्वास करने का भाग है पश्चाताप करना। हमें इसे जानना ही होगा। पश्चाताप के लिए इब्रानी शब्द है यह नहाम। इसका मतलब है दुख प्रकट करना, रोना, माफी मांगना, पश्चाताप करना, बदलाव चाहना। और ग्रीक में यह है मटानियो। इसका मतलब है खेद प्रकट करना, अलग सोचना, पाप से परमेश्वर की ओर फिर जाना। यानी यहां तक कि इन शब्दों में जो दर्शाते हैं, ये नहीं कि बस प्रभु माफ करना मैंने ये किया था और फिर वही करे। यानी सही तरह का पश्चाताप है और गलत तरह का भी पश्चाताप है। अब चलिए उदाहरण के लिए कुछ गलत तरह का पश्चाताप देखें। आप इसे देख सकते हैं इब्रानियों बारह वचन सोलह में, ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के लिए अपने पहले उठे होने का पद बेच डाला। तुम जानते हो कि बाद में जब उसने आशीष पानी चाहिए तो अयोग्य गिना गया और आंसू बहा बहा कर खोजने पर भी मन फिराव का अवसर उसे न मिला। जो खोया उसके लिए उसे दुख था, लेकिन उसे अपने जन्म के अधिकार के लिए दुख नहीं था। क्या बाइबल कहती यहूदा ने पश्चाताप किया? हाँ किया। मत्ती सत्ताईस वचन तीन, जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने देखा कि वो दोषी ठहराया गया है तो वो पछताया और वे तीस चांदी के सिक्के प्रधान याजकों और पुरनियों के पास फेर लाया और कहा, मैंने निर्दोष को घात के लिए पकड़वा कर पाप किया है।
और उसने जाकर अपने आप को फांसी दी। यानी बाइबल में इस नकली पश्चाताप के बारे में बहुत से दूसरे केस हैं। फिरौन को हमेशा खेद हुआ उन मरियों के कारण, और जैसे ही मरी दूर हुई वो फिर से वैसे पहले जैसे करने लगा। उसे खेद नहीं हुआ कि परमेश्वर के विरुद्ध में गया, उसने उन्हें गुलाम बनाए रखा। बाइबल बिलाम के बारे में बताती है, जब स्वर्गदूत उसके मार्ग में था तलवार निकाले हुए, तो उसे खेद हुआ उस समय में, लेकिन सच में उसने अपना लालच वहां पर नहीं छोड़ा। और फिर देखिए आकान है, जब आकान को अंत में परमेश्वर के द्वारा पहचाना गया, चिट्ठी निकालने के द्वारा पवित्र आत्मा ने कहा इसने चोरी की है और तेरे पाप के कारण बहुत से लोग मर गए हैं। उसने कहा हाँ मैंने पाप किया है। खैर उस समय तो मानो वीडियो प्ले हो रहा था और समय समय पर आप देखेंगे कि कोई ना कोई अंगीकार करता है। वो इनकार करते इनकार करते हैं, फिर कहते हैं देखिए ये वीडियो है और ऑडियो है कि आपने इसे पहले कहा था या किया था। ओ हाँ, मुझे लगता है मैंने इसे किया और मुझे माफ़ कीजिए। तो क्या वो खेदित हैं? ये सच्चा पश्चाताप नहीं। देखिए पश्चाताप तो दिल में दुख रखना है और बदलने और फिर जाने के लिए इच्छा रखना। जानते हैं कई साल पहले, हाँ, एक व्यक्ति दोषी थे बैंक लूटने के लिए और फिर लगभग दस साल बीत गए। बैंक लूटते समय वो उन्नीस साल के थे, नाम है एल जॉनसन। और फिर वो विश्वासी बन गए और उन्होंने जाना कि मैंने बैंक लूटी थी और मुझे अंगीकार करना होगा। तो उन्होंने जाकर बैंक में बताया मैंने इस बैंक को लूटा है। और उन्होंने कहा कि आपके ऊपर आरोप लगाने का जो समय वो खत्म हो चुका है, हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और उन्होंने कहा ठीक है, आप मुझ पर केस नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैं विश्वासी हूं, मैं सब चुकाऊंगा। और फिर उन्होंने वो चुकाया। क्योंकि जो सच्चा पश्चाताप है वो केवल ये नहीं कि जाकर पाप के लिए दुख प्रकट करे और फिर जाएं। कहिए उदाहरण के लिए पड़ोसी का लॉन मूवर आपने लाया और फिर उसे नहीं लौटाया, उसे वापस नहीं किया। और फिर आगे जाकर ऐसा होता है आप चर्च में आते हैं, पश्चाताप करते हैं, यीशु के पास में आते हैं और घुटनों पर आकर कहते हैं प्रभु मुझे माफ़ कीजिए, पड़ोसी का लॉन मूवर चुराया है, और उसे गराज में रखे तो क्या माफ़ी मिल जाएगी? या अपने पड़ोसी को उसे लौटा देना होगा? अगर आपको दुख है तो आपने जो कुछ भी लिया अवश्य ही उसे आप उन्हें वापस दे दीजिए। और बाइबल में इसके लिए बहुत से वचन है। उदाहरण के लिए यहेजकेल तैंतीस पंद्रह, अर्थात यदि दुष्ट जन बंधक लौटा दे, अपनी लूटी हुई वस्तुएं भर दे और बिना कुटिल काम किए जीवनदायक विधियों पर चलने लगे तो वो न मरेगा, वो निश्चय जीवित रहेगा। ये बहुत स्पष्ट है, जो कुछ भी लिया उसे वापस करना है, बदलाव होना जरूरी है।
कई बार लोग जो करना चाहते हैं वो करते हैं और कुछ लोग कहते हैं, मुझे नहीं लगता कि मैं रुक सकता हूँ, मुझे नहीं लगता कि मैं बदल सकता हूँ। सच में? जब हम कहते हैं मुझे नहीं लगता कि मैं रुक सकता हूँ, मुझे नहीं लगता कि मैं बदल सकता हूँ, सबसे पहले आप यीशु के बिना कुछ नहीं कर सकते। सवाल यह है कि क्या आप मसीह के द्वारा सब कुछ नहीं कर सकते? क्या आपको दुख नहीं होगा? पाप के लिए खेद नहीं होगा? लेकिन क्या प्रभु की मदद से अपने पापों से आप फिर जाएंगे? फिर सकते हैं। और दूसरी बात यह है, हमारे लिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि पश्चाताप तो जीवन और मृत्यु की बात है। यह ऐसा है जैसे मानो बिल में सांप छिपा है। अगर हम अपने पापों से नहीं फिरते हैं तो फिर पाप हमें नाश कर देगा। पश्चाताप के बारे में जब सच्चाई की बात आती है तो लोग सबसे बड़ी गलती करते हैं। जानते हैं क्या है? इसे बाद में कर लेंगे कहते। हम कहते हैं पश्चाताप जरूरी है, जल्दी ही इन दिनों में, जल्दी ही इन दिनों में। शायद क्रूस पर लटकाया गया वो चोर कहता होगा, मेरे मरने के पहले पश्चाताप करूंगा। और ये सच है कि बाइबल में एक उदाहरण है जिसने बिल्कुल मृत्यु के पहले बदलाव पाया था। अपने जीवन के आखिरी पल में क्रूस पर का वो चोर उद्धार पाया। वो जैसे था वैसे ही उसे वहां पर किसी तरह से पाप छोड़ने नहीं थे, क्योंकि हम विश्वास से धर्मी ठहराए जाते हैं। लेकिन शुद्धिकरण का भाग तो पश्चाताप होता है। उस चोर ने पश्चाताप किया, लेकिन उसके पास कुछ दिखाने का मौका नहीं था क्योंकि वो मर गया उसके कुछ समय बाद। पर मैथ्यू हेनरी ने दिलचस्प बात कही। उन्होंने कहा, बाइबल में केवल एक ही उदाहरण है जहां पर मरते हुए व्यक्ति ने उद्धार पाया। एक उदाहरण इसीलिए है ताकि कोई भी आशा न खोए। दूसरा कारण यह है कि कोई इसका अनुमान न लगाए। बस एक ही उदाहरण है। ये इसलिए है ताकि हम अपनी आशा न खोए, लेकिन बस एक ही उदाहरण है कि कोई इसकी अपेक्षा न रखें। हर एक दिन जब बीतता है और हम पापों के पश्चाताप के लिए टालते जाते हैं, ये तो पश्चाताप करने के लिए एक और दिन घटाना है, और ये एक और दिन है जिसके लिए पश्चाताप करना है। जैसे एक मनुष्य यीशु के सामने समर्पण करने के लिए कश्मकश में था, तो एक रात स्वर्गदूत ने उससे कहा और कहा, मेरे पीछे हो ले। और फिर वो उसके पीछे पीछे जंगल में गया और वहां जंगल में उसने एक साधु को देखा और वो सारी लकड़ियां जमा करके एक जगह पर रख रहा था और उसने उसे बांधा और एक गट्ठा बनाया और उस गट्ठे को उठाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो भारी था। तो उस बूढ़े साधु ने उस गट्ठे को खोला और उसके अंदर कुछ और लकड़ियां डाली और फिर से बांधा और उठाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन भारी था। हर समय यही कोशिश की और हर बार ये बंडल और भी बड़ा और बड़ा हो रहा था। और उस व्यक्ति ने स्वर्गदूत से पूछा, इसका मतलब? तो उसने कहा, पश्चाताप के लिए बहुत से लोग ऐसा ही करते हैं। वो सोचते हैं ये बहुत भारी है और इसे रख देते हैं और हर दिन इस बोझ में बढ़ाते जाते हैं। किसी ने रब्बी से पूछा।
पश्चाताप का सबसे अच्छा समय? रब्बी ने कहा आपकी जिंदगी का आखिरी दिन। लेकिन अगर जिंदगी का आखिरी दिन कौन सा है ये पता नहीं है, तो रब्बी ने कहा बिल्कुल सही। तो अपने पापों से पश्चाताप करने का सबसे अच्छा समय है जब हम उसे जानते हैं, जब पवित्र आत्मा हमारे पास आता है, प्रभु हम पर यह अनुग्रह करते हैं। और फिर बाइबल कहती है कि ये प्रभु हैं जो हमें ये पश्चाताप देते हैं। जब हम यीशु को देखते हैं, परमेश्वर की भलाई देखते हैं, जब हम परमेश्वर के प्रेम को देखते हैं, यीशु के बलिदान और उसके दुख उठाने को देखते हैं, तो परमेश्वर की भलाई हमें पश्चाताप में लाती है। इसे सुनते हुए शायद आप सोच रहे होंगे, पास्टर डग, मेरे जीवन में ऐसी बातें हैं जिसे बदलना है। मेरी जिंदगी में भी ऐसा कुछ है। प्रभु की स्तुति हो, मैं पहले जैसा नहीं हूं। जरूरी नहीं कि मैं वैसा रहूं। प्रभु की स्तुति हो, मैं पहले जैसा नहीं हूं, इसलिए आप परमेश्वर के करीब आ रहे हैं। विश्वासी होना हमेशा चलने वाली क्रिया है। प्रभु उन बातों को प्रकट करते हैं जिसे बदलाव चाहिए। लेकिन अगर आप प्रार्थना करें और कहें कि मैं अपनी आंखों को हमेशा यीशु मसीह पर लगाए रखूंगा, और जब आप परमेश्वर को देखेंगे, परमेश्वर को निहारेंगे, और फिर जब आप खुद को देखेंगे, और फिर आपके दिल से ये प्रार्थना निकलेगी कि मैं तो अशुद्ध व्यक्ति हूं और हमें दिल का बदलाव चाहिए। प्रभु ने कहा वो हमारे दिल को बदलेंगे और सब कुछ नया हो जाएगा। क्या आपको ये अनुभव चाहिए? हमारे टूटे हुए संसार के लिए क्या आप प्रभु की योजना जानना चाहते हैं? जैसे हम बाइबल की भविष्यवाणी देखते हैं, आप अपनी सबसे बड़ी चुनौतियों के लिए भरोसेमंद हल प्राप्त करना चाहते हैं। प्रोत्साहित करने वाली और प्रकाशन देने वाली amazing facts Bible study guide Bible पर आधारित 27 टॉपिकल लेसन्स प्रदान करती हैं, जिसमें सुंदर ग्राफिक्स और स्पष्ट उत्तर दिए गए हैं, जिसे समझना बहुत ही आसान है। हर बाइबल स्टडी गाइड आपको व्यवहारिक उत्तर की ओर लेकर जाती है आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण सवालों के लिए। मैं कैसे तंदुरुस्त संबंध पा सकता हूँ? यीशु मसीह फिर से कब और कैसे आएंगे? और भी बहुत कुछ। अपने भविष्य को अवसर पर मत छोड़िए। सत्य से अपने जीवन को बदल दीजिए amazing facts Bible study guide के द्वारा। ये उपलब्ध हैं इंग्लिश, हिंदी, तमिल और तेलुगु भाषा में। तो इंतजार मत कीजिए, अपने स्टडी गाइड का पूरा सेट ऑर्डर कीजिए और विजिट कीजिए book store dot A F T V dot I N पर। क्या आप अमेजिंग फैक्ट बाइबल स्टडी को और नहीं पा सकते हैं? आपको सच्चाई से भरे प्रोग्राम को जानने के लिए अगले हफ्ते राह देखने की जरूरत नहीं है। आप जाइए अमेजिंग फैक्ट मीडिया लाइब्रेरी में A F T V dot O R G पर। A F T V dot O R G पर आप वीडियो और ऑडियो प्रेजेंटेशन का आनंद उठा सकते हैं और साथ ही प्रिंटेड मटेरियल सब कुछ मुफ्त में, दिन में 24 घंटे और हफ्तों में सातों दिन आपके कंप्यूटर या फिर मोबाइल से। लॉग कीजिए A F T V dot O R G पर।
पचास साल से भी ज्यादा समय से अमेजिंग फैक्ट्स बाइबल की सच्चाई को पूरे संसार में बता रहे हैं। यीशु की आज्ञा है कि हम प्रचार करें, हर देश में, हर जाति में, हर भाषा में प्रचार करें। आपकी प्रार्थना और सहायता के लिए धन्यवाद।
आज के फ्री offer को मंगवाइए, ये आपके लिए एक आशीष है। जैसे हम सुसमाचार लोगों तक ले जा रहे हैं, आपकी भेंटों के लिए आपका धन्यवाद। आशा है आप अगले हफ्ते जुड़ जाएँगे। जैसे हम वचन की गहराई को देखते हैं, हम और भी अमेजिंग फैक्ट्स देखेंगे। ये प्रेजेंटेशन अमेजिंग फैक्ट्स के मित्रों के द्वारा लाया गया।